आज मैं आपको बहुत ही स्वादिष्ट methi ka paratha paratdaar banana बताऊंगी। आप ये देख रहे हैं, paratdaar पराठा बनाने पे क्या होता है ना कि वो अंदर से बहुत ही अच्छे से पका होता है, ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी होता है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होता है। और ऐसा पराठा खाने में बहुत ही सोंधा सोंधा और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इस सीज़न में तो पालक, मेथी ये सब बहुत ही आराम से मिल रही है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही हेल्दी होता है, ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो आप इसे बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हो और बनता तो इतना जल्दी कि पूछिए नहीं। देखिए, आप सबसे पहले जो बाज़ार से मेथी लाते हैं ना, उसकी गड्डी को जहाँ से आपको लगता है कि मुलायम है वहीं से कट कर दीजिए सीधे चक्कू से। उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि छाटने की ज़रूरत है तो ठीक है, नहीं तो उतना सही होता है। बस आपको जहाँ से लग रहा हो कि मुलायम है वहीं से पूरा सीधे कट कर दीजिए, छाटना नहीं पड़ेगा। अच्छे से धुल लीजिएगा तीन चार बार। उसके बाद आप एकदम बारीक बारीक कट कर लीजिएगा। आप देख रहे हैं जैसे मैं कट कर रही हूँ। देखिए, बहुत बड़ी बड़ी साइज़ में मत कट कीजिएगा, नहीं तो फिर पराठा बनने के बाद बहुत बड़ा बड़ा दिखता है तो अच्छा नहीं लगता। ये एक गड्डी बड़ी साइज़ की गड्डी थी मेथी को मैं धुल कर अच्छे से कट कर ली हूँ। इसके लिए यहाँ पर आप देख रहे हैं एक कटोरी में गेहूं का आटा ले ली हूँ। इसमें एक चम्मच अजवाइन को क्रश करके डाल दूँगी। अजवाइन का फ्लेवर पराठे में बहुत अच्छा लगता है। और ये देख रहे हैं बारीक कटी हुई हरी मिर्च है और ये मेथी डाल देंगे इसमें। बस मेथी पत्ती डालकर आप अच्छे से इसका आटा लगा लीजिएगा। यहाँ पर चौथाई चम्मच लगभग नमक डाल रहे हैं, नमक स्वादानुसार डालना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आप एक सॉफ्ट डो लगा लीजिएगा। जैसे हम लोग रोटी का आटा लगाते हैं ना, बस वैसे ही लगाना है। बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना, बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखना है। तो आप ये देखना जैसे बिल्कुल रोटी के आटे के जैसा इसे एक सॉफ्ट डो लगकर तैयार हो गया है। इसमें कोई मोयन नहीं देना है, क्योंकि इसमें मोयन नहीं दे, देना होता, हम बेलते समय ही लगाएंगे ताकि paratdaar हमारा पराठा बनकर तैयार हो। देखिए, methi ka paratha आप सर्कल शेप में भी बना सकते हैं और आप तिकोना शेप में भी बना सकते हैं। लेकिन जब आप सर्कल शेप में बनाते हैं ना, तब फिर आपको उसमें ऊपर पराठा paratdaar नहीं बनता। खाने में अच्छा वो भी लगता है, बहुत टेस्टी लगता है, लेकिन वो paratdaar नहीं होता। लेकिन आप चाहते हैं कि बिल्कुल paratdaar, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट पराठा बनाएं, तब आप ऐसे एक परतू लेयर पे तेल लगाइए, फोल्ड कर दीजिए, फिर तेल लगाइए, फोल्ड कर दीजिए, उसके बाद तिकोना पराठा बेल लीजिए। ऐसा पराठा बहुत ही टेस्टी बनता है, बिल्कुल paratdaar, अंदर तक अच्छे से पक जाता है, सिक जाता है। उसकी पत्तियां भी पूरी अच्छे से पककर उसमें एक अच्छा सोंधापन आ जाता है। तो आप पतला पतला बेल लीजिए ऐसे।
तो मैं चलिए आपको सेक कर दिखाती हूँ। जब भी आप पराठा बनाया कीजिए ना, हाई फ्लेम पर पराठा कभी मत बनाया कीजिए, नहीं तो ऊपर से पक जाता और अंदर से अच्छे से नहीं पक पाता। तो आप ये देख रहे हैं, एक बार पलटने के बाद ही तेल लगाया जाता। ऊपर से पहली बार में ही तेल कभी पराठे में नहीं लगाया जाता। जब एक साइड में पक जाए तो पलटने के बाद तेल लगाइए। आप तेल, बटर, घी जिसमें चाहे उसमें पराठा बना सकते हैं, लेकिन मैं तो ठंडी के सीज़न में सिर्फ सरसों का तेल इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि सरसों का तेल हमारे घर का होता है और हमारे घर में सिर्फ सरसों का तेल या देसी घी, यही दो चीज़ इस्तेमाल ही किया जाता है। रेयरली रिफाइंड ऑयल इस्तेमाल किया जाता है। तो आप देखते होंगे मेरे सारे वीडियो में बहुत सारे तरीके के पराठे वीडियो डाल चुकी हूँ। गोभी का पराठा, मूली का पराठा, मेथी के पराठे का दूसरी तरह सर्कल शेप वाला, सब में मैं सरसों का तेल भी इस्तेमाल करती हूँ। उसका कारण भी है, सरसों के तेल का बना हुआ पराठा ना बहुत टेस्टी लगता है। अगर आप कभी नहीं बनाते हो, सिर्फ घी या बटर में ही बनाते हैं, तो एक बार सरसों के तेल में बनाइए, बहुत टेस्टी बनता है। और ठंडी के सीज़न में तो सरसों की तासीर, सरसों के तेल की तासीर गर्म होती है। अगर किसी को सर्दी जुकाम खांसी कुछ भी तो भी कोई परहेज़ नहीं, आप आराम से बनाइए, सभी लोग एंजॉय कर सकते हैं। बस उलट पुलट कर आप इसे अच्छे से कुरकुरा होने तक सेक लीजिए। आप देख रहे हैं ना कितना अच्छा पराठा बनकर तैयार हो रहा है। हल्का हल्का फूल भी रहा है, क्योंकि आटा मैं लगभग आधा घंटा पहले ही लगा कर रख दी थी। बस उलट पुलट कर आप अच्छे से सेक लीजिएगा। सेकने में थोड़ा टाइम लगता है। देखिए अगर आप हाई फ्लेम पर बनाएंगे तो, तो टाइम नहीं लगेगा, लेकिन फिर वो पराठा अच्छे से पक्का नहीं होता है। इसलिए जब भी, भी पराठा बनाइए फ्लेम को मीडियम ही रखिए, बिल्कुल हाई तो कभी मत कीजिए। बस उलट पुलट कर एक अच्छा पराठा बना बनकर तैयार हो गया है। मैं दबा दबा कर जिस जिस साइड कम पका रहता है पका लेती हूँ, ताकि कहीं से भी पराठा कच्चा ना रहे। तो आप ये देख रहे हैं एकदम पका पका पराठा अच्छे से ऊपर से एकदम क्रंची लगता है और लेयरदार। आप इसकी लेयर्स देखिए, ऐसे पराठे ना खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आप अपनी मनपसंद चटनी, हरी चटनी, टमाटो सॉस, अचार, चाय जिसके साथ चाहे एंजॉय करें। आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल पे टिक कर लीजिएगा, ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास मिले।